तो गाइज निकलें आज दो पहर में करीब दो बज रहे हैं आफ्टरनून के और चल रहे हैं आज थाइवे की अभी एक ब्रीज आने वाली है हमारे सहर के इसे कहते हैं हुल्लूंग ब्रीज यह देखिए वियू देखिए गाइस वियू और मेरी गाड़ी भी बहुत गंदी हो चुकी है इसे भी चल के भी वास करेंगे तो ब्रीज के हम आ चुके हैं और यह ब्रीज के नीचे आप देख सकते हैं इस लोग यहां पर आयो है का अनलेन है यह देखिए गाइस वियू नदी के उस्तरफ देखिए यह पूल के उपर से वियू देखिए और आगे सा रही है सेंजी वाली आटो यह जो मौसा में अगाई यह विंटर से पहले वाली बहुत ही जबरजस्स लगती है मुझे यह आव है अव है का व इज कर नहीं कि बहुत है जब ख Lancash कि यह व्यू चेक किजिए गाइज व्यू चेक किजिए वाँ के नजारा है आज गाड़ी चल रही है मेरी 56C के स्पीट पे बहुत ही अच्छे से क्योंकि ठंडे की मौसा इंजन जल्दी हीट नहीं करता है और गाड़ी चलाने का मजा ही कुछ और है गाड़ी एकदम स्मूज चलती है एकदम मखण चलती है और यह चपरी लड़के इने स्पीड से पार हो गए तो गाइस कमेंट किजे कि आपको आज का वेदर कैसा लगा नजारा कैसा लगा और हम पहुंच चुके हैं हमारे जमसेद्पूर के हाइवे पे वहां पढ़ सकते हैं राची दिमना घाटसीला तो दिमना यहां से 36 किलो मीटर है डिमना चॉक तक वैसे तो राची करीब 140 किलो मीटर से यहां से जमसेद्पूर से बाई रोड और हो सकती है थोड़ी से आफ रोडिंग करनी पड़ जाए हमें तो यहां का रोड उतना भी ठीक नहीं हो तो आची कि अब हाइवे पे और गाड़ी अपकड़े की अना रफतार यह डाली चौतिक यह वागाइज वाई वाज सीन क्या है इस जगे का चेक किजिए गाइस व्यू चेक जिए गाइस वाज दिल खुश होगे आज यहां के वागाइस यू चेक किजिए शिर्फ मांटेंसी मांटेंस पेड़ी पेड़ और हल्की सी दूप यह जो विंटर वाली दूप है यह बहुत ही जबर्जस लगती है गारी को भी वाश करना है गंदी हो गई है थोड़ी सी मुआसम का अनन लिजे गाइस मुआसम का अनन लिजे है है कि आदे यह बहुत है अधा यह है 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 जिसके पास नहीं है उसे तकलीफ है, पर जिसके पास है उसे तो पहनना चाहिए हमारी सेफ्टी करी होती है यह हाइवे है एनेश 33 जो सिच्वेस्टेड है जम्चेतपूर के साइट पे मैं भी जिस तरफ जा रहा हूं अगर मैं सीधा ही जाते रहता हूं तो आज आएगी राची 142 किनोमेटर करीब है अगर मैं पीछे जाता हूं तो इस साइट से जा सकते हम कोलकाता मतलब यह एनेश 33 मेंज नैशनल हाइवे 33 है यहां से आप कहीं भी जा सकते हैं आल इंडिया यह रोड पगड़ गड़े